हेलो स्टुडेंट्स आपका एसेटी आलन क्लासे से बहुत-बहुत स्वागत है मैं आज आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आप प्लान कर रहे हैं कि हम कंप्यूटर पे हिंदी टाइपिंग करेंगे तो उस हिंदी टाइपि है और घर पे ही रहके अगर आप हिंदी टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो वह कैसे सीखेंगे उसका वीडियो मैंने तयार किया है और यह मेरा पहला पार्ट होगा और इसमें मैं आगे कई वीडियो बनाऊंगा जिनमें मैं लेशन वाइस आपको गाइड करूंगा कि कैसे आप खुद हिंदी टाइपिंग सीखें हिंदी टाइपिंग काफी इंपर्टेंट होता है अगर आप इसी गोर्मेंट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं तो आपको हिंदी में ही पत्रे लिखनी होती है या अगर आप खुद का कोई आनलाइन फॉर्म भरने का बिजनेस या अबलेबल होने चाहिए तो हिंदी के फांट भी कई आते हैं पर उनमें जो सबसे आदा प्राइपिंग कर सकते हैं तो मैं पहले बात करूंगा कि अगर आपके कंप्यूटर पे अबलेबल नहीं है कुर्टी देव तो हम लोग उसको कैसे इस्टाल करेंगे कि अगर हंआरे पास हिंदी का फांट ही नहीं होगा तो हम फिर टाइपिंग कैसे करेंगे इसके लिए क्या होना है कि आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए आप किसी एक web browser को open कर लीजे web browser को open करने पर गूगल में जाए और गूगल में आप simple type कर दीजे download कुरुति यो और आप इंटर कर दीजे तो जैसे ही आप इंटर करेंगे तो आपको इसमें बहुत सारे लिंक मिल जाएंगे आप इन में से किसी भी लिंक के माध्यम से कुरुति यो को डाउनलोड कर सकते हैं जैसे मालेते मैं पहले वाले का option आएगा आप डाउनलोड फांट पर क्लिक कर दीजे कोई बहुत बड़ा अप्लिकेशन नहीं होता है सिम्पाल एक छोटा सा अप्लिकेशन होता है जो बहुत क्विक आपके कुरुटर पर डाउनलोड हो जाएगा तो आप कुरुति देव को डाउनलोड कर लिजे तो जैसे डाउनलोड करेंगे तो जैस तरीके से आपका एक कुरुति देव का फाइल लोड होगा मगर यह जो फाइल होगा यह जिफ फाइल होगा तो आप इसको यहां से ओपन कर लि कुर्ती दो जीरो टेन करके आपको फांड मिल ला है आप इस पर डबल क्लिक करिए तो जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो इसका एक एक क्लिक कर दीजे तो यह आपके कंप्यूटर पर लोड कर रखा है इसलिए मैं इसको लोड करने की बाद नहीं कर रहा हूं तो इस तरीके से आप पहले लोड कर लीजे कुर्ती दो को अब देखें टाइपिंग करने का तरीका यह होता है कि आपका जो कीबोर्ड होता है इसमें हमें इनलबर पर रो अचल दो घृरा हो इनलबर कर रोंते हैं जिनमें पहले वाले टॉप नुमेरिक कीज मिलते हैं और अश्विट थीन रो होते हैं इनहीं में हमारे साथे अल्फावेअट होते हैं सा Hudson करेक्टर्इं तो हमें इनही रोर्स की प्रैक्टिस करनी है और यह होते हैं इसे shift है, caps locks है, space bar है हमें इनका भी उच करना होता है तो देखें typing को सीखने का तरीका यह होता है कि हम लोग typing जब करेंगे तो इसमें हमारा ये अंगली होगा दस्य वाले रो पर होटा है और इसी रोपे रहके हम उपर के दोनों रो में भी जाएंगे नीचे भी जाएंगे स्पेस पार का भी उज़ करेंगे और सिफ्ट का भी प्रियोग करेंगी तो इसमें उंगली रखने का तरीका यह है कि आप सबसे पहले Microsoft Word को open कर लीजे और उसमें आप हिंदी का फार्ण लगा लीजे कुरुती द्यों थोड़ा साइज उसका वड़ा कर लीजे और आपका जो कीबोर्ड है उसमें आपको मिडिल वाले रोपे अपने उंगलियों को इस तरह के सखना है यहां पर जो एवल आलफाबेट्स होगा इसको आप छोड़ देंगे और आपकी जो चार उंगलिया है वो यहां पर रख जाएंगी अंगुठे का हम यूज स्पेस बा मिडिल वाले रोपे रखेंगे यह जो आपके दोनों अंगुठे फिरी होंगे हम इसके माद्यम से इस स्पेस बार का काम करेंगे आपको शिफ्ट की इधर भी दिख रहा है तो चुक्कि यह जो रो है इसस में प्रेस करने पे कुछ और अच्छ़रे छप्ती है तो उनके ल रख लेंगे, A को छोड़ लेंगे, बाकी S, D, F, G पे आपकी उंगली हो जाएगी, लेफ्ट हैंड की चारों उंगली, H, J को छोड़ देंगे, और फिर आपका जो K, L, Semicolon और Apostrophe वाला की है, उसके उपर आपके राइट हैंड का जो चारों उंगली है, आप उसको रखेंगे आपने दोनों हैंड के अंगुठे को फ्री रखेंगे, इससे हम लोग Space बार को प्रेस करने का काम करेंगे, तो अभी का करना है, ससे पहले बैस तरीका है कि आप Microsoft Word को ओपन कर लीजे, और Microsoft Word को ओपन करने के बार, आप एक नया डाकुमेंट ओपन कर लीजे, और उस नया डा मैं कुरुतिव देव लिखूंगा, तो देखे हैं कुरुतिव देव 10, 0, 10 लिखके आ गया, तो आप इस फांड को यहां से सेलेक कर लीजे, थोड़ा यहां से साइज बड़ा कर लीजे, बैसे एक स्टैंडर साइज तो इसका सोला होता है, और आपको स्क्रीन पर बड़ा दिखाई पड़े, इसलिए मैं थोड़ा जादा इसका साइज ले रहा हूँ, अब आपको करना क्या है, जो मैंने आपको तरीका बताया था, उंगली रखने वाला, आपको उस तरीके से ये उंगलियों को चारो खी पे इधर रख लेना है, और राइट हैंड के चारो खी को इस तरीके से रख लेना है, एच और जे को छोड़ देना है, और इधर एधर आपका छूप जाएगा, अब आप करोगे क्या, पहले जो इधर की कानी उंगली है, जिस पे S एलफाबेट है, आप S को टाइप करोगे, तो आपका जो भी करेक्टर उसके उपर अवलेबिल वो आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ेगा, अब फिर S टाइप करने के बाद जो उसके बगल वाली उंगली है, आप उसको प्रेस करेंगे, तो उससे को ये करेक्टर आएगा, फिर उसके तीसरे वाले उंगली को प्रेस करेंगे, उससे को ये करेक्टर आएगा, और फिर वाले से का हैगा उसके बगल से बड़ी की वात्र हैंगी फिर उसके हाँ आएगा तो सबसे पहले तो आपको ये अधर से टाइब कर ले ना है अब जब उसको आप फिर सारी वहीं आ जानी चाहिए जहां पर हम लोगों ने इनको रखके स्टार्ट किया था अगर मैं एच पर टाइप करूंगा तो यह बड़ी की मात्रा आएगी अब एक स्पेस देती अब आपको राइट हैंड के कीज को प्रेस करना है और कीज अब प्रेस होगा तो इधर स की मतुँब इसे कानी उगली से सुरूब करना है इधर भी कानी उगली से सुरूब करेंगे तो यहां मैंने फिर इधर एक स्पेस किया, शा, या, सा, बड़ा, फिर जे को टाइप किया, रा आया, इस तरीके से आप मान के चलिए आप कम से कम 10 से 12 घंटे, आपको केवल इसी को ही टाइप करना है, अब वो 10-12 घंटे आप एक दिन में भी दे सकते हैं, या आप कई दिन लगा के दे सकते हैं, आप जितना एफर्ट करेंगे, वो आपका हिंदी टैपिंग उतना जल्दी से त्यार करेंगा, और आपको ये तब तक करना है, जब तक आपको याद ना हो जाए, आप बिना देख के, इनको टाइप ना करने लगें, तब तक ये आला जो प्रोसेस मैंने बताया है, य आपको continue यहाँ पर ऐसे करना होगा, तो आप कम से कम 6 घंटे, 7 घंटे, 8 घंटे इस तरीके से टाइपिंग का काम करते रहें, और जब आपको लगे कि आपके उंगलियों के आख आ गये, माने आपको याद हो गया कि किस पर कौन सा अल्फाबेट है, तब आप इनसे जो सब सब्द बनते हैं, उन सब्द को आप टाइप करेंगे, तो सब्द आपको कौन कौन से बनाने हैं, जैसे पहला सब्द है काह, तो आपको याद होना चाहिए कि का किस उंगली पे, किस की पे था, उसको टाइप करेंगे, फिर हा किस पे है, उस पे जाएंगे, तो आपको क्या अब आपको चुकी याद है न कि कौँ सा character किस पर आ रहा है तो आपको की को देखना नहीं है कि आप उसको देख के तर type करें आप उसे बिना keyboard को देखते हुए इन सब्दों को बनाए है जुकी उपर आले practice से हमें याद हो गयाGS होगा फिर आप ऐसे कास सब्द को कई बार लिखेंगे और उसके बाद कास सब्द जब लिखेंगे तो इसे कई बार हमें लिखना है फिर कोरा सब्द को आप लिखेंगे, फिर आपका आगया सिकारी इसको लिखेंगे, फिर आगया आपका सारीका, तो आप सारीका को लिखेंगे, फिर आपका आगया सहारा, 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 इसको लिखेंगे, फिर आपका हो गया कहार, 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 आप इसको लिखेंगे, फिर हो गया आपका कहिए, कहिए, अब आपको बिना कीबोर्ड को देखते हुए इनको टाइप करना होगा, फिर आपको लिखना है होश, होश, होश क को टाइब करना है अब मैं आपको वही वही सब्द दे रहा हूं जो उस बीच वाले रो से बनेगा और उभी सिफ्ट को दमाने की आपको ज़रुवत नहीं पड़ेगी अब आपको लिखना है रोकिये रोकिये तो यह सब्द तो खैर कम-कम लिख रहा हूं आपको इन सब्दो फिर आप लिखे सीस ऐसे लिखे सारा तो यह जो मैंने आपको एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सब्द बताए हैं इन 15 सब्द को आप जब तक आपको लगे कि बीना कीबोर्ड के देख के हम टाइपिंग कर ले रहे हैं तब इसे आप हो सके तो 10 घंटे 20 घंटे खुब आप टाइम देके इसे कीबोर्ड पे करिए और इसका कोई शाटकट नहीं होता है एक कहावत है कि कीबोर्ड से जितना आप प्यार करेंगे आपकी टाइपिंग उतनी तेजी से होगी तो तरीका यही है कि पहले आप MS Word में आएं फिर इस तरीके से रखेंगे पहले आप इधर के चार उंगलियों से अच्छा बनाएंगे फिर इसको चुनेंगे इस वाले उंगली से इसको चुनेंगे इस उंगली से इसकी की प्रेक्टिस आपकी हो जाएगी तो आगे मैं आपको सिखाऊंगा कि इन की पे सिफ्ट को प्रेस करने से कुछ और अलफाबेट चपते हैं तो हमारा अगला क्लास उसका होगा और फिर इसी तरीके से सारे रोग की प्रेक्टिस आपको बारी-बारी कराई जाएगी आपका यह काम है कि इसे कितना ध्यान देके और कितना टाइम देके इसको करते हैं दोस्तों इसका शार्ट कट कोई नहीं है और हिंदी टैपिंग बहुत ही इंपोर्टेंट है अगर आप मार्केट में एक कंप्यूटर या लैक्टॉप प्रिंटर और इंटरनेट लेके बैठ जिससे मैं कोई नया वीडियो बना हूँ तो उसका एलर्ट आपको तुरण मिल जाए तो आज का मैं वीडियो यहीं पर समात कर रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो में जल्दी आपके लिए लेके आऊंगा आपका दिन सुभर